बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वाई फैमिली। आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज आपके लिए खूबसूरत cut work embroidery design लेकर आई हूँ, जो कि आप अपने स्लीव्स और दामन पर तो बना ही सकते हैं। इसके साथ साथ आप ये डिज़ाइनिंग अपने चाक्स पर भी कर सकते हैं, शर्ट की जो होते हैं चाक्स, और ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं कटवर्क के साथ। जब चॉक्स बनते हैं तो बहुत ही एलिगेंट ये डिज़ाइन लगता है। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर जो है ये मैं बुकरम ले रही हूँ और इस बुकरम को जो है हमने कट कर लिया है। तो इसकी जो मैयर है वो थ्री इंचज़ की चौड़ाई है इस बुकरम की। तो इसी तरह इसकी लंबाई जो है वो थर्टीन इंचज़ है इस बुकरम की लंबाई। तो अब हम इस बुकरम को जो है ना इस फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर देंगे आयरन के साथ, और हमारे जो फैब्रिक है उसकी भी थर्टीन इंचज़ है, जितनी हमारे बुकरम की है उतनी ही हमने इसको भी लिया है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको पेस्ट कर लिया। अब यहाँ पर ये जो है ना मैंने पैटर्न जो है ना लीव्स का इस तरह से बना लिया है। इस तरह से इसको मैंने पेपर के ऊपर ड्रॉ कर लिया है। तो इसको ड्रॉ हमने कैसे किया, इस तरह से हमने इसको फोल्ड करके पेपर को, तो हमने बीच में एक लीव बनाया है और इसकी साइड पे हमने साइड पे पत्तियां बना दी हैं। तो इस तरह से हमने इसको बना लिया, इस तरह दोनों साइड से बन जाता है। तो अब हम इसकी यहाँ से कटिंग कर देंगे। तो कटिंग आप फोल्ड करके भी कर सकते हैं, तो इस तरह से हम खोल के भी सीधा जो पैटर्न बना है इस तरह भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह मैंने कटिंग कर ली है। अभी जो बुकरम है इस पर हम यहाँ पर इसको रखेंगे, तो हम यहाँ पर इसको ट्रेस कर देंगे पेंसिल के साथ। तो हमने ये जो शेप बनाई है इसी शेप में हमने इसको लेकर आना है और इसको ट्रेस कर देना है। और हमने इस शेप में पहले एक पैटर्न को इस तरह से हमने रखना है, इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से मैंने कर लिया है। अब हम जो है ना अंदर की इसकी जो लाइंस है वो लगा देंगे इस पैटर्न की। पहले जो हमारा मीट वाला लीव है इसको हम बना लेंगे और इसकी साइड पे जो लाइनें हैं जो दूसरे लीव्स हैं इनकी इस तरह से मिला देंगे। तो अब हम इस तरह से एक साइड पे इस तरह से लीव को रखेंगे। ये जो पैटर्न है एक हमने बिल्कुल सीधा रखा है, दूसरा हमने इस साइड का रखना है। तो इस तरह से हम इसकी भी अंदर से इस तरह से शेप दे के और दूसरा फिर हमने इस साइड पे रखना है। तो हमने एक पहला जो है ना बिल्कुल सीधा रखना है, दूसरे हमने साइड के रखने हैं इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से ये मैंने सारा पैटर्न इसका बना लिया है। अब यहाँ पर ये जो है ना मैं दो तरह के आपको दिखा रही हूँ धागे, एक है गोला और दूसरा जो है वह यहाँ पर तिल्ला है। तो आप दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप तिल्ला यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप ये सिंगल बॉबिन में भर लीजिएगा, तो इसको इस तरह से यूज़ कर लीजिएगा, क्योंकि समटाइम ऐसा होता है कि किसी को गोला नहीं मिलता मार्केट से, तो आप कोई भी धागा लेकर इसकी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो इन दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकती है। तो मैं यहाँ पर ये जो है ना ये गोला है इसको हम लेंगे और ये मैंने बॉबिन में भर लिया है। तो बॉबिन में जो इसके मैंने है दो धागे लिए हैं एक साथ, इनको बॉबिन में फिल कर लिया है। और अब यहाँ से हम थोड़ा सा इसको लूज़ कर लेंगे, तो इस तरह से। अब हमने जो डिज़ाइन बनाया है वो हमने इस तरह से रखना है और हमने इसको सिलाई कर देना है।
हमने इस तरह से पहले लीव्स को बनाना है, जो हमारी बाहर वाली सारी पत्तियाँ हैं इनको हम सारों को पहले इस तरह से सिलाई कर लेंगे। और आपके पास कोई भी धागा हो आप लेकर इसको बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप गोले का ही धागा लें। अगर आपके पास सिल्क का धागा है तो आप वो भी यूज़ करके इसकी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों के सामने दोनों दिखा दी हैं कि आप दोनों में से कोई भी ले लें और इनका इस्तेमाल भी आपको बता दिया कि इनको किस तरह से इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से हमने इसका जो है ना शेप बना देनी है, सिलाई कर देना है इसको इस तरह से। और जो हमने मीट वाली है इसको हमने हम बाद में इस तरह से रखना है और इसकी साइड से इस तरह लेकर आना है। इससे ये कि हमारी जो किनारे वाली लीव्स की होती है ना वो इसके साथ जो है ना शेप में अच्छे से बन जाती है। और ये डिज़ाइनिंग जो है ना चॉक्स के ऊपर बहुत ही खूबसूरत लगती है। जब चॉक्स के ऊपर बनता है ये डिज़ाइन, दामन और चॉक्स दोनों पे कटवर्क के साथ, और बहुत ही ड्रेस जो है ना खूबसूरत लगता है। और ये बहुत ही न्यू एंड लेटेस्ट डिज़ाइन है। तो इस तरह से हमने जो है इसको शेप दे देनी है और सारी हमने जो है ना लीव्स को पहले इस तरह से बना लेंगे। और हमने जो है ना आहिस्ता से इसको करना है क्योंकि हमारे लीव्स छोटे हैं, तो इसको हमने आहिस्ता आहिस्ता से सिलाई करके जो है ना जिस शेप में हमने इसको बनाया उसी शेप में इसकी नोक्स लेकर आनी है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको कर लिया है। तो ये देखिए बहुत ही नीटली यहाँ पर ये एम्ब्रॉयडरी हुई है और बहुत ही खूबसूरत लग रही है। जिस शेप में हमने रखा उसी शेप में ये आया है। तो अब हम यहाँ पर जो है ना इसको यहाँ से कटवर्क देंगे, तो मैं हम यहाँ से हाफ लेंगे और इसको यहाँ से कट कर देंगे। तो ये आप ये सीज़र के साथ भी कर सकते हैं, अगरबत्ती के साथ भी कर सकते हैं। अगर आपके पास ये टूल नहीं है तो आप किसी भी तरह इसको कर सकते हैं। तो हमने जिस शेप में हमने लीव्स रखी उस शेप लीव के साथ साथ हमने इसको कटवर्क देनी है बिल्कुल। और एक्स्ट्रा फैब्रिक हम यहाँ से इस तरह निकाल देंगे। और नीचे जो है ना हमने हार्ड चीज़ लेनी, कोई कॉटन लेनी, अगर फैब्रिक लेंगे तो वो हमारा कट हो जाएगा। तो मैंने नीचे हार्ड चीज़ रखी हुई है कॉटन, तो इस तरह से ये है कि हम इसके ऊपर कर रहे हैं। तो ये देखिए ये कटवर्क होके बहुत ही नीटली डिज़ाइन बना है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ इसके कटवर्क हुए हैं। आप इसको अपने चाक्स दामन पर बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है ये डिज़ाइन। आई होप मेरी ये आज की वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें और अगर कोई आपके आप कोई डिज़ाइन सीखना चाहती हैं मुझसे तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपसे ज़रूर शेयर करूंगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।